वीडियो देखने वाले दर्शकों ने सारे भाइयों ने राम राम। है मैं एक आम दुकानदार हूँ जी। हम बात करांगे जो कि मास्क का चालान है पाँच सौ तक बढ़ा कर हज़ार का कर दिया। हम खाना खा कर दोपहर के टाइम पे थोड़ी देर के लिए बैठे थे, पूरा दिन मास्क लगाया था, लेकिन खाना खाने की वजह से वो हटाया था। उसी में पुलिस आती है और हमारा चालान करके चली जाती है। हमने जिस चालान ना काटने के लिए उन पर रिक्वेस्ट भी करी, लेकिन वो नहीं माने, बोले कि भी जो प्रशासन की गाइडलाइन आ रही है उसके तहत हमने चालान करना पड़ेगा। लेकिन इस चालान को तो ले जी हमने अपना मन समझा लिया। लेकिन मेरा एक साथी था जो पीछे सोफा सेट पर लेट रहा था, आराम कर रहा था दोपहर के टाइम में, मुंह पर रुमाल भी था उसका, लेकिन उसका भी चालान उन्होंने कर दिया। उन्होंने कहा कि भाई मास्क का चालान कटता है, रुमाल तो नहीं काम चलेगा, यानी मास्क होना अनिवार्य है। इस तरह हमने ये लगा कि भाई जो ये मास्क है ये हमारे ऊपर ज़बरदस्ती थोपा जा रहा है, जिसका इसका कितना फ़ायदा नहीं होता। लेकिन जो ये शासन प्रशासन की जो लापरवाही है ये आम जनता को परेशान करने के लिए है।
हमारे साथी जी ने जो बात बताई है, इनका मास्क के लिए चालान काटा गया था और उसकी बात से हम सहमत हैं। इन्होंने बताया कि हम पर ज़बरदस्ती थोपा जा रहा है। मेरा भी यही मानना है कि मास्क की जगह और अन्य कपड़ा भी हम यूज कर सकते हैं, जैसे कि लोकल is vocal का नारा प्रधानमंत्री ने दिया था, उसमें हम अपने सूती परने को या गमछे को यूज कर सकते हैं। और इसके साथ ही हम वैक्सीन के बारे में भी कुछ बताने, बताना चाहते हैं। वैक्सीन की जगह अगर कोई आयुर्वेदिक उपाय आ जाए तो वो बहुत ही अच्छा होगा, उससे न ही लोगों के शरीर में कोई हानि होगी और आयुर्वेद अगर उसकी जगह आए तो उसके बहुत ही अच्छे परिणाम। वैक्सीन के बारे में हमारा एक तरफ यह मानना है कि ये जितना जल्दी आराम करती है उतने इसके दुष्परिणाम भी हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि हम खेलों में यूज करने वाले जैसे बच्चे हैं, वो टर्मिन का टीका, डेका का यूज करते हैं, उनके शरीर पर बहुत ही हानिकारक प्रभाव इसका पड़ता है। तो हमारा ये मानना है कि कोई भी वैक्सीन है वो मानव शरीर पर बहुत ही गलत प्रभाव भी डालती है।
जैसा कि हमारे साथी ने बताया कि लोकल is vocal का नारा हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी दिया है, तो मतलब ये पुलिस प्रशासन ने मना कर रही है कि आपको सिर्फ और सिर्फ मास्क का यूज़ करना है, परना और ये क्या रुमाल का यूज़ आप नहीं कर सकते हैं। मगर प्रधानमंत्री मोदी जी ने खुद लॉकडाउन के टाइम पे खुद ये बात कही थी। और अब हम लोग जैसे कि मास्क का यूज़ हम लग गए करने, तो डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइंस के अनुसार है कि अब जो एन नाइन्टी फाइव मास्क है वो कोरोना को प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, उससे कोरोना होगा वो उस, उससे कोई भी प्रोटेक्शन हमारे पास नहीं है। तो ये एक और डब्ल्यू एच ओ की नई गाइडलाइंस आई है कि जो कोरोना है वो कान से भी फैला है, तो ये भी इंसान है कि कित कित उसने प्रोटेक्शन करा, किस किस चीज़ ने वो ढकेगा। दूसरा कि अमेरिका के अंदर भी मास्क का जो कि विरोध बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो उनने भी दबाने लग रहे हैं।
जैसा कि हमारे साथियों ने बताया आपको कि मास्क के क्या क्या हमें जो है दुष्परिणाम भोगने को मिल रहे हैं, हमारे ऊपर ज़बरदस्ती थोपा गया है। और साथ ही वैक्सीन के संबंधित में हमने कुछ आपको बताया है कि वैक्सीन हमारे लिए नुकसानदायक है। इस पर क्या बन हमारे साथ पिछले कुछ समय से, जैसे कि जब कोरोना शुरू में हमें मतलब एक तरह से लॉन्च किया गया था अप्रैल मई के समय से, कि कोरोना से बचाव के लिए ये करें वो करें। उसी के दरमियान चलते गवर्नमेंट ने कहा था कि मास्क लगाओ और उसके अलावा कुछ नहीं, मास्क और सैनिटाइज केवल दो उपचार हमारे पास एक आम आदमी जो है बरत सकता है। और उसके बावजूद भी है जो है मास्क कई बार क्या देखा गया है कि जैसे सरकारी कर्मचारी हो चाहे प्राइवेट होया, सारा दिन तो मास्क हम लगा कर रख नहीं सकते और मास्क से सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है, मास्क से अस्थमा की बीमारी की संभावनाएँ ज़्यादा हो जाती हैं। ये चीज़ें हमें कई बार देखने को भी मिली हैं और कई बार हमने महसूस भी की है। और इसके साथ में वैक्सीन से संबंधित हम कुछ बात करें कि मतलब जैसे जो स्पोर्ट्स के बच्चे हैं या कुछ और भी हैं जिनको ट्रमिन का, डेका का कोई भी इंजेक्शन दिया जाता है, बॉडी से जहाँ से भी वो एनर्जी बूस्टअप करके हमें जो है एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, उसके बहुत ज़्यादा नुकसान हमको देखने को मिलते हैं। और उनसे रिलेटेड जब कोई यूट्यूब पे वीडियो वगैरह देखा तो कुछ भी बेरा पड़ा तो के मतलब उसके दुष्परिणाम के निकलने को आवा सामने कि कल न उन बच्चे में जो स्पोर्ट्स का या डेका का या कोई भी किसी भी प्रकार का इंजेक्शन जब हमारी बॉडी में दिया जाता है तो जहाँ से एनर्जी बूस्टअप करके हमें प्रोवाइड करता है वहाँ से हमारा जो है ना एक प्रकार से जो कल को भविष्य में आने वाली समस्याएं इतनी गंभीर हो जाती हैं जैसे जो अदर कंट्रीज में देखने को मिलती हैं, हमारे युवा आने वाले समय में बच्चे पैदा करने की क्षमता नहीं रखेंगे उसके चलते। और ये तो एक अलग मैटर है। वैक्सीनेशन पे जब हम बात करते हैं हमारे साथी आपको विस्तार से कुछ और बताएंगे कि वैक्सीनेशन के क्या क्या दुष्परिणाम हैं। हम फिलहाल केवल मास्क के बारे में यदि बात करें तो मास्क का क्या क्या नुकसान हमें देखने को मिल रहा है। यदि आप बाइक पर या कहीं भी कितने भी जाओ हो तो यदि आप हेलमेट वगैरह कुछ भी ले रहे हो और मास्क नहीं है तो भी आपका चालान पक्का है। मास्क लगावा हाँ सारा दिन आड़े का जो जो डोरी ही है परेशान हो जाते हैं, कान पर नाक पर जो उसका निशान पड़ा है और सांस लेने एक हमारे जो हमें प्रेरणा मिलती है जहाँ से हम जो ऑडियो वीडियो वगैरह देखते हैं, जो डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी जी हैं वो हमें मतलब समाज को एक तरह से बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं समाज सेवा के तौर पर। जितने भी उन्होंने साइंटिफिक या टेक्निकली वैज्ञानिक तर्क के साथ जो हमें वो नॉलेज प्रोवाइड करते हैं कि क्या क्या जो मास्क के दुष्परिणाम हैं, कोरोना का कैसे कैसे गवर्नमेंट ने मतलब एक तरह से बवाल बना के छोड़ दिया जो है जितने नुकसान भी, और वो मतलब एक तरह से देखा जाए जो सच भी बोलते हैं ऐसी कोई बात नहीं है। आप ऐसे छोटे बच्चे वाली बात भी कौन रही सोचने समझने जोगे और यहाँ वो उनका जो एक कथन है एक ऐसा कोई परिणाम बताओ कि जिससे इसका नुकसान ना हुआ है। गवर्नमेंट बताओ है अगर आप मास्क लगाओ मास्क से आपकी बीमारी बचेगी, वो एक बात बोल रहे हैं आप मास्क से बीमारी तो बचेगी ना बचेगी उसने छोड़ो, आप केवल इतना बता दो अगर मास्क लगाने से कोई नुकसान ना होगा, अस्थमा की बीमारी होगी आपको और भिन्न भिन्न प्रकार की अन्य बहुत सारी बीमारियाँ हो जाएंगी और सांस लेने में दिक्कत है, मतलब ना ऐसा कोई मतलब जाबता है कि मतलब मास्क से आप उस चीज़ को रोक सको हो। जैसा कि आप देख रहे हो हमने टी शर्ट भी पहन रखी है, इसमें मास्क जो है ना पुलिस से बचने के लिए लगाना पड़ता है हमें। और कहीं भी कहीं भी मतलब मान के चलो आप बैंक में या किसी सरकारी दफ्तर में जावा हाँ तोड़े भीतर बढ़ जाना तो मास्क लाना पड़ा, बाहर लग दे फिर हटा लिया हाँ, रात चल दे मानस का भी चलान कट जाए मास्क नहीं लगा रहा।
पुलिस वाले के कहो भाई गाइडलाइन आप फॉलो नहीं कर रहे। एक साथी के तो उसने बताई थी कि रुमाल या परणा लगा रहा था तो भी पुलिस वाले ने चालान काट दिया। गाइडलाइन हमें भी दे रखी है गवर्नमेंट ने, हम भी कर्मचारी के तौर पर काम करते हैं कि जो भी एम्प्लॉय आपके पास आओ या कोई भी आम कस्टमर आओ उसके पास मास्क होना ज़रूरी है। और मास्क तो चलो पुराना रुमाल तो धका दिया, हम भी जड़ती चल है, कोई बात नहीं, लगा रहा है कि मैंने कि मैं तो आड़ कर ही रहा है। उसके बाद सैनिटाइज करो डेली, सारा दिन सैनिटाइज कस्टमर को करो, खुद सैनिटाइज करो प्रत्येक कस्टमर के बाद। इसके भी गवर्नमेंट ने भी मतलब कोई दुष्परिणाम हमें नहीं बताया, अखबार में हमें देखने को मिला है, डॉक्टर्स ने बताया है, सारा दिन सैनिटाइज या यूज़ करते हो आप तो इससे स्किन कैंसर या भिन्न भिन्न प्रकार की और भी देश में बीमारी आपके बॉडी में हो सकती हैं। तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, मतलब एक तरह से तो मेडिकल मेडिसिटी का प्लेटफॉर्म तैयार करने लग रही है। आपको मास्क लगाने से जो सी बीमारी होंगी उनका उपचार लोगे, सैनिटाइज लगाने से जो से आपके स्किन की प्रॉब्लम होंगी उनका भी कल गवर्नमेंट ने इलाज करके देना है। इस प्रकार से हम इस मास्क से पूर्णतः विरोधी हैं। कम से कम हिसाब तो होगा मास्क मतलब हमने मास्क लगाने से कुछ ना कुछ समाधान हुआ है तो लगावा, उल्टे नुकसान और होने लग रहे हैं। बस इतना ही कहना चाहूँगा, हमारे साथी आपको कुछ और विस्तार से बताएं।
जगह जगह पर मास्क का विरोध चल रहा है क्योंकि इसके नुकसान हैं बहुत सारे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड है वापिस शरीर से निकलती है, वही वापस चली जाती है, खुलकर ऑक्सीजन नहीं मिल पाती और ऑक्सीजन की कमी शरीर में होती है तो बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं जिसकी वजह से, क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड हमें बाहर जानी चाहिए थी वही अंदर जा रही है और इससे अस्थमा और अन्य कई तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ता है। तो मास्क है वैसे भी इससे कोरोना नहीं रुक पाता, ये खुद डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन भी ये बोल देती है कि एन नाइन्टी फाइव हो या एन नाइन्टी फाइव जो भी मास्क है, एन नाइन्टी सेवन या एन नाइन्टी फाइव जो, उससे भी कोरोना नहीं रुक पाएगा। तो फिर ये मास्क ज़रूरी क्या है? और कई बार डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन जैसा कि बताया गया था कि बदलती रहती हैं, कभी कहीं से कोरोना आ जाएगा, कभी कहीं से, कभी किसी प्रकार से, कभी किसी प्रकार से। और एक बात बोली जाती है कि जैसे कि छूने से ही होता है, जैसा कि आपको पता होगा कनिका कपूर सिंगर थी, तो उनको उन्होंने पार्टी अटेंड की और पैंतालीस जो लोग उनके संपर्क में आए थे उनमें किसी को कोरोना नहीं मिला था। तो ऐसा कहना भी गलत है कि ये छूते ही फैलेगा ये। और इसका जो है साइंस के अगर, अगर विश्वरूप राय चौधरी जी के अनुसार कहा जाए तो इसका जो है मोर्टिलिटी रेट है इसका जीरो पॉइंट वन परसेंट है, यानी कि एक हज़ार व्यक्तियों को कोरोना होता है तो उसमें एक व्यक्ति के मरने के चांस रहते हैं और इतने एक व्यक्ति के मरने के चांस होते हैं। और अगर दूसरी देखा जाए तो फैलने की क्षमता इसकी जो बताई जाती है वो है दो पॉइंट दो। ट्यूबरकुलोसिस है, टीबी है, इसके मुकाबले सात छः सात गुना ज़्यादा शक्तिशाली है फैलने के मामले में। और मोर्टिलिटी की अगर बात की जाए तो उससे एक से डेढ़ मिनट के अंदर एक व्यक्ति मर जाता है। एक प्रति वर्ष चार से पाँच लाख लोगों की ट्यूबरकुलोसिस से मौत होती है। तो वो ख़तरनाक नहीं है, कारण क्योंकि मीडिया है, इसके द्वारा जो, जो भी मीडिया है, भारतीय मीडिया, इसके द्वारा ये दिखाया गया है, दिखाया जा रहा है बार बार कि ये कोरोना ये है, इतना खतरनाक है, ये कर दिया जा रहा है, ये हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा, इससे ये है, ये कर देगा, ये है, इस इसलिए इससे नुकसान बढ़ता जा रहा है। लोग टीबी से नहीं डरते, फिलहाल कोरोना से डर रहे हैं। उसका कारण क्या है? जैसा कि भारतीय मीडिया में बताया जा रहा है कोरोना, क्योंकि अगर यही आंकड़े, अगर आंकड़े जो क्रिकेट स्कोर की तरह आंकड़े दिए जा रहे हैं, अगर यही टीबी के अगर आंकड़े देने लग जाए भारतीय मीडिया, तो लोग कोरोना की बजाय टीबी से डरने लग जाएंगे। वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन की अगर हम बात करें तो पोलियो की वैक्सीनेशन दी जाती है बच्चों को, तो डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी जी के अनुसार पचास हज़ार जो नए केस आते हैं पोलियो वैक्सीन से, पोलियो, पोलियोग्रस्त मरीज बच्चे जो आते हैं मरीज के रूप में, तो उसका कारण पोलियो की वैक्सीन ही है। क्योंकि पोलियो की वैक्सीन जो है उसमें क्या होता है, जिंदा वायरस, पोलियो वायरस है जो जिंदा शरीर के अंदर डाला जाता है वैक्सीनेशन के ज़रिए।
तो अब हम इनसे पूछेंगे कि इन्होंने ये सब करने के लिए क्या ज़रूरत पड़ी और इन्होंने ये प्रेरणा कहाँ से मिली और साथ आपके इस प्रयास से किस बदलाव की उम्मीद रखते हैं।
तो मतलब इस पर क्या ना कि हमें ज़रूरत तो क्या पड़ी, डेली रूटीन में देखते आ रहे हैं हम भी कि कोरोना का कोरोना का कहर है या लहर है, जैसे जो भी हम पे बताया गया थोपा जा रहा है, मास्क लगाओ, नू करो, इससे बचाव होगा। बचाव की बजाय हमें इसके दुष्परिणाम ज़्यादा भुगतने पड़ रहे हैं। और मतलब परेशान होकर हमने नू लगा कि भाई इसका मतलब जितना मतलब जितना भी देखा वीडियो में, यूट्यूब पर, जहाँ भी कहीं सोशल मीडिया पर देखने को मिलता है, कोरोना ऐसी कोई महामारी तो है नहीं, और मास्क जो हम पर थोपा जा रहा है उसके हमें नुकसान नुकसान देखने को मिल रहे हैं। और जो प्रेरणा मिली हमें यूट्यूब पर एक डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी की वीडियो डे बाय डे आती रहती हैं।
जी उन जी वो तो हमने भी डॉक्टर विश्वरूप चौधरी जी डीबीआरसी की वीडियोस देखी हैं। मोस्टली आजकल कोरोना से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं और हाँ, उनकी वीडियो जल्द ही यूट्यूब से रिमूव भी कर दी जाती हैं।
जी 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 ऑफकोर्स उनकी वीडियो यूट्यूब से इसीलिए डिलीट कर दी जाती है क्योंकि सरकार को पता है कि मतलब जिस भी प्रकार का एजेंडा तैयार किया जा रहा है वो उसकी सच्चाई दिखाने का प्रयास कर रहा है कहीं ना कहीं, और उसी को डरते मतलब सरकार उस पर ना तो कोई स्टेटमेंट दे रही अपनी, और उसकी videos time to time YouTube से डिलीट करवा दी जाती हैं। और मतलब एक और बात, हमारे कुछ साथियों ने हमसे अनुरोध किया था कि इस पर हम वीडियो ना बनाएं, इससे हमें भी खतरा हो सकता है। कुछ साथियों का ऐसा विचार था। उसके बावजूद भी मतलब उन्होंने बताया कि डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी के पास तो उस चीज़ के पुख्ता प्रमाण हैं, वो तो गवर्नमेंट को अपने प्रूफ दे सकते हैं, हमारे पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो एक और बात हमको इसमें देखने को मिली कि जैसे आम आदमी कोई ऐरा गैरा या मेरा जैसा आप जैसा कोई भी आदमी इस बात का विरोध करता है सरकार का, उसके विरोध में तो सरकार कुछ भी एक्शन ले सकती है।
जी जी। बिल्कुल।
और डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी के कई मतलब मेन पॉपुलर कंट्रीज में उनके ऑफिस हैं, कई उन्होंने किताबें लिखी हुई हैं, गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में उनके भी कई रिकॉर्ड उनके नाम पे हैं। और वो कोई ऐसी वैसी बात नहीं है कि महान डॉक्टर हैं, विभूति हैं, उन्होंने इस चीज़ का इतना खुला विरोध किया है। गवर्नमेंट उसके बावजूद भी उनके स्टेटमेंट पे कोई भी अपना एक भी बयान देने को तैयार नहीं है। उन्हीं से प्रेरणा लेकर हमने ये वीडियो और ऑडियो मतलब गवर्नमेंट का एक तरह से शांतिपूर्वक विरोध हमने किया।
ठीक है जी।
और बदलाव की उम्मीद तो ऐसे है कि हमारा जो मन किया हमने वो किया। अगर मतलब इससे कोई गवर्नमेंट का तो हमारा कोई ऐसा उद्देश्य है नहीं कि हम उनका विरोध ज़्यादा खुला विरोध करें, फिर भी जिसको जो उचित लगे उसका मतलब अपने लाइफ में फॉलो कर सकता है कि मास्क ज़रूरी है नहीं है। बस इतना ही हमने इसका जो अपना समझा।
जी धन्यवाद आपके विचार हमारे साथ शेयर करने के लिए।